एक बार फिर से Bharat Live पर आपका बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं। और जो खबरें चल रही हैं Bihar में, उन खबरों में अगर देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार के संबंधों की चर्चा सबसे ज़्यादा हो रही है। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आखिर इनके संबंधों में ठहराव है या फिर ये दरिया की तरफ बह जाएगा। इन सारी चर्चाओं के बीच में Lalan Singh का एक बयान आया है जो कि जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। और Lalan Singh के बयानों को यूं ही आप नहीं छोड़ सकते हैं, क्योंकि जब चर्चा चल रही हो मंत्रिमंडल विस्तार की, जब चर्चा चल रही हो भारतीय जनता पार्टी द्वारा अपना मुख्यमंत्री बनाने की, मुख्यमंत्री की तलाश करने की, कई नामों की चर्चा चलने लगी हो और Bihar की राजनीति में उथल पुथल मचा हुआ हो, ऐसे समय में इन बयानों का निश्चित रूप से महत्व तो होता है। Lalan Singh लगातार पार्टी और संगठन को लेकर के काफ़ी मुस्तैद हैं। जैसा कि आप सबने देखा कि लगातार वो जब से अध्यक्ष बने हैं तब से पार्टी को एक नई ऊंचाई पर ले जाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश चुनाव से पहले उन्होंने स्पष्ट तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने जो कुछ भी किया उसको लेकर के भी बहुत ही सीधी तौर पे उन्होंने कहा था और साफ-साफ शब्दों में बता दिया था कि हमारा संगठन जो है, हमारा, हमारी पार्टी जो है वो Bihar तक ही भारतीय जनता पार्टी के साथ सीमित है। लेकिन Bihar में जिस तरह की चर्चाएं चल रही हैं, Bihar में जिस तरह की बातें शुरू हो गई हैं, उन बातों को लेकर के कहा यह जा रहा है कि न तो भारतीय जनता पार्टी संतुष्ट है नीतीश कुमार के साथ रह करके और न नीतीश कुमार संतुष्ट हैं। और इस बीच में जो बोचहा चुनाव के परिणाम आए हैं और इसके साथ साथ स्थानीय निकाय के जो 24 सीटों के एमएलसी के चुनाव हुए हैं, उसने दोनों के बीच में और दरारें बड़ी कर दी हैं। इन सब के बीच में Lalan Singh का सीधे तौर पे कहना है कि भारतीय जनता पार्टी हमारी बातों को नहीं सुन रही है और Bihar पर उसका ध्यान नहीं है। इतना ही नहीं, Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की बात हो या फिर Bihar के हक की बात हो, Lalan Singh लोकसभा में भी अपनी बातें उठाते रहे हैं। लेकिन जब Bihar पहुंचते हैं और Bihar की बात होती है तो चीज़ें बहुत खुल करके सामने आती हैं। भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से बोचहा चुनाव परिणाम के बाद से एक बार फिर से बैकफुट पर है और उसकी कोशिश लगातार हो रही है कि नीतीश कुमार के साथ अभी संबंधों को बना करके सुधार करके रखा जाए, वहीं जदयू के तरफ से तल्ख बयान दिए जा रहे हैं। जिस तरह से आपने देखा होगा कि जदयू के कई नेताओं ने सीधे तौर पे भारतीय जनता पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनके साथ-साथ ऐसे सभी बयानबाजों पर लगाम लगाने की बात कही थी और केंद्रीय नेतृत्व से गुहार लगाया गया था कि नीतीश कुमार किसी के कृपा से Bihar के मुख्यमंत्री नहीं हैं। लेकिन अब जबकि मंत्रिमंडल विस्तार की चर्चा चल रही थी, अमित शाह से बात की चर्चा चल रही थी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा नीतीश कुमार को बुलाए जाने की चर्चा हो या सीएए एनआरसी की बात हो, इन सारी बातों को लेकर के नीतीश कुमार जितना साथ रहे हैं उतना ही अब दूरी बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। और ऐसे समय में Lalan Singh का ये बयान कि मंत्रिमंडल विस्तार की बातें आप हमसे मत पूछिए, पूछना है तो नीतीश जी से पूछिए, वो आपको बेहतर समझाएंगे। ये सीधा इशारा करता है कि भारतीय जनता पार्टी के मंसूबे पर कहीं ना कहीं Lalan Singh ने हथौड़ा चला दिया है। और Lalan Singh ही क्यों, जनता दल यूनाइटेड ने हथौड़ा चला दिया है। बहुत जल्दी Bihar में बहुत सारे राजनीतिक परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं। सुनिए क्या कहा है Lalan Singh ने जब पत्रकारों ने उनसे सवाल पूछे भारतीय जनता पार्टी से संबंध और Bihar के सरकार से जुड़े मुद्दों पर।
पार्टी के शासनकाल के समय से उनको भी बुलाया गया। तो सब लोगों का अलग अलग एक एक करके सबकी बात हम लोग सुन।
सर, संगठन की मजबूती के लिए भी कुछ आप लोग ने निर्देश।
संगठन की मजबूती के लिए लगातार काम किया जा रहा है और संगठन को और सशक्त किया जाए।
तो मंत्रिमंडल विस्तार पे भी कोई चर्चा हुई है क्या?
तो मुख्यमंत्री जी से बात करिएगा।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।